ये दोस्तों Siska ने इंडिया में लॉंच कर दी अपनी पहली स्मार्ट वोच जिसका नाम उन्होंने रखा है Siska Smart Watch SW100 दोस्तों इसे स्मार्ट वोच के बारे में बोला जा रहा है कि इस स्मार्ट वोच इंडिया में टक कर देगी Amazfit और Realme Smart Watch को तो क्या ये सच है? तो चलिए आज इस वीडियो में हम देख लेते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग कंपैरिजन करेंगे सिसका की नई स्मार्ट वोच जो की हाली में लोंच हुई है इसका Amazfit की नई स्मार्ट वोच के साथ जिसका नाम है Amazfit Beepass Light तो वीडियो का फिर इंटरस्टिंग होने वाली है मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि आप में साथ वीडियो में लास्तक बने लाना तो वीडियो शूर करने से पहले तो चलिए दोस्तों बात करते हैं दोनों ही स्मार्ट वोच की डिस्प्ले के बारे में Cisco SW100 में आपको 1.3 इंचिस की TFT LCD तच डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है जो कस्टेमबल वोच फेसिस के साथ आएगी यानि कि इसके वोच फेसिस आप अपने हिसाब से बदल सकते हो आप अपनी गैलरी से इसके वोच फेसिस लगा सकते हो वही Amazfit Vipass Lite में आपको 1.2 इंचिस की TFT LCD डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि एक Always On डिस्प्ले होगी और इसमें आपको 2 बिल्ट इन डिजिटल वोच फेसिस मिलेंगे और आप इन वोच फेसिस को 1.500 से भी ज़्यादा डाउनलोड कर सकते हो Amazfit की एप्लिकेशन के थूँ अब बात आदी है कि डिस्प्ले के मामले में दोनों स्मार्ट वोच में से कौन सी वोच बैस्ट है दोस्तो डिस्प्ले साइज में कोई ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं है 1.3 इंच और 1.2 इंच में बस थोड़ा साइज डिफ्रेंस है फीचर्स को देखते हुए Amazfit Vipass Lite के साथ जाना डिस्प्ले के मामले में हैं तो चली दोस्तों बात करते हैं बैटरी की सिसका में आपको 15 डेज की टोटल बैटरी मिलने वाली है कमपनी ने इसके बारे में ये नहीं बताए कि ये बैटरी कितने एमेच की है कितने दिन तक ही चलेगी की रेगुलर यूज़ पर या कितने दिन तक ही है स्टैंडबाइ मोड पर चलने वाली है बस कमपनी ने ये लिखाए कि 15 डेज की बैटरी लाइफ आपको इस स्मार्ट वोच में मिलेगी वही Amazfit Bipass Lite में आपको 200 डेटरी मिलेगी जिसका वरकिंग टाइम होगा 8 से 12 दिन वही पावर सेविंग मोड पर चलाओगे तो 30 दिन तक ही चलने वाली है तो दोस्तो यहाँ पर बैटरी के मामले में मैं Amazfit Bipass Lite के साथ जाना चाहूँगा क्योंकि सिसका नहीं यहाँ पर बैटरी की पूरी डिटेल समें नहीं दी है यानि कि इसमें कुछ लोचा है भाई दोस्तो गर बात की जाए वाटर प्रूफिंग की तो सिसका में आपको IP68 रेटिट वाटर रेजिस्टन सर्टिफिकित मिला होगा जिसके बारे में कंपनी का कहना है कि आप अपनी समार्ट वोच को 50 मिटर तक पानी के अंदर ले जा सकते हो तो दोस्तो यहाँ पर वाटर पूफिंग जिस समार्ट वोच की बैटर है वो है अमेज़विट विपैस लाइट तो आप अगर वाटर पूफिंग के लिए कोई समार्ट वोच बैटर चाते हो तो आप अमेज़विट विपैस लाइट के साथ जा सकते हो वह अगर कनेक्टिविटी की बात की जाए तो कनेक्टिविटी के मामले में भी अमेज़विट विपैस लाइट आ गया है क्योंकि Amazfit BPS Lite में आप लोगों को Bluetooth version 5.0 मिल जाता है वह एकर कई जाए Cisco की बात तो इसमें आप लोगों को Bluetooth version 4.2 मिल जाता है दोस्तों connectivity पर मैं इतना ज़्यादे ध्यान नहीं देता क्योंकि दोनों smartwatches आपकी जो phone है उससे easily connect हो जाएगी तो connectivity के मामले में आप दोनों में से ही कोई सी smartwatch ले सकते हो लेकिन मैं कहूंगा कि Advance version जी से smartwatch में है Bluetooth का तो वो है Amazfit BPS Lite दोस्तों sports mode के मामले में Cisco smartwatch आगे है Amazfit BPS Lite से Cisco में आपको 11 sports mode मिल जाते हैं तो वही Amazfit BPS Lite में आपको 8 sports mode मिल जाते हैं अगर बात की जाए health trackers की तो दोनों ही smartwatches में लगबख same health trackers हमें देखने को मिल जाते हैं दोनों ही smartwatches में आपको sleep monitor, calorie burn, heart rate sensor, step count, yoga monitoring feature कि सारे जितने भी health के लिए आपको feature चाहिए वो दोनों ही smartwatches में same हमें मिल जाते हैं so health trackers के मामले में दोनों ही smartwatches बिल्कुल same है अब बात आती है smart features की दोस्तों सिसका में आपको बस smart notification alert का option देखने को मिलता है जिससे कि आप अपने phone की सारी notification अपनी watch पर ही देख सकते हो आप इस smartwatch से अपने phone का music और अपने phone का camera कंट्रोल नहीं कर सकते वही Amazfit Beepass Lite में आपको smart notification का alert तो देखने को मिलेगा ही वही आप इस smartwatch से अपने phone का music और अपने phone का camera दोनों ही control कर सकते हो so smart features के मामले में भी Amazfit Beepass Lite आगे है सिसका की smartwatch से so दोस्तों अब बात आती है कि दोनों ही smartwatches में से हमारे लिए कौन से smartwatch best है so मैं आपको simply कहूँगा कि आप Amazfit Beepass Lite के साथ जाना सिसका के साथ आप मत जाना उमीद करता हूँ कि सिसका अपनी smartwatches में आने वाली जो इसकी smartwatch होगी उसमें काफी ज़्यादा improvement करेगा और वागई यो Amazfit और Realme smartwatch को टक्कर दे पाएगी क्योंकि आने वाली वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल सके so दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए interesting से comparison के साथ में तब तक के लिए जे हिंद